हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि navi app में हम जो भी पैसे इन्वेस्ट करते हैं उसे हम अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कैसे करते हैं। जैसे आप लोग नावी एप्लीकेशन में अकाउंट बनाते हो और उसमें आप अपना पैसा इन्वेस्ट करते हो, और अगर आपका मन कर गया कि जो मैंने पैसे नावी ऐप में इन्वेस्ट किया है, जैसे म्यूचुअल फंड हो गया, डिजिटल गोल्ड हो गया, अगर उन पैसों को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना हो तो आप कैसे करोगे। तो इसके लिए करना क्या है, आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में नावी ऐप को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपने फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर देता हूँ ऑन, यहाँ पे साइड में देख सकते हो, और यहाँ पे हम नावी ऐप को ओपन कर लेते हैं। नावी ऐप को ओपन करने के बाद आप नावी ऐप के होम पेज में आ जाएंगे, ठीक है। होम पेज में आने के बाद यहाँ पे आप सबसे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, ये देखो इन्वेस्टमेंट का। तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन पे। इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, एक म्यूचुअल फंड का और एक यहाँ पे डिजिटल गोल्ड का। तो आपको जिस पैसों को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है, यानी कि आपको उसे सेल करना है, सिंपली आपको उसे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मुझे यहाँ पे म्यूचुअल फंड में जो पैसे मैंने इन्वेस्ट किया है उनको मैं अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ, यानी कि सेल करना चाहता हूँ। तो मैं कैसे करूँगा, तो मैं इसके लिए यहाँ पे म्यूचुअल फंड को सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पे क्लिक करके, ठीक है। तो मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं, यहाँ पे 918 करोड़ का यहाँ पे बम्पर प्राइस है। अगर आप 10 रुपये इन्वेस्ट करते हो तो आपको साल में चौवन रुपये का यहाँ पे रिटर्न मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपको इन पैसों को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है तो इसके लिए आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा डिटेल्स का, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे डिटेल्स के ऑप्शन पे। डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इस प्रकार से ऑप्शन शो होगा, मल्टीपल यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में पैसा इन्वेस्ट किए होंगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा, और यहाँ पे यूएस टोटल स्टॉक मार्केट में आप इन्वेस्ट किए होंगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे जो पैसा बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है उसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे इससे सेलेक्ट कर लेता हूँ इन्वेस्टमेंट फंड्स को। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पे ध्यान से देखो तभी ही आपका बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो पाएगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है सेल के ऑप्शन पे, ठीक है। तो सेल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे हम। सेल के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको जितना रुपया ट्रांसफ़र करना है आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे जैसे कि एग्जांपल के लिए दस रुपये ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ, सेल करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा यूनिट्स का, करंट यूनिट्स का, और एक यहाँ पे करंट वैल्यू का। यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है सेलेक्ट करके सेल के ऑप्शन पे यहाँ पे नीचे में।
तो हम यहाँ पे सेल के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। सेल के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, यानी कि आपके navi app में जो भी फ़ोन नंबर वेरीफाई होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करते हैं। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओटीपी जो है चला गया है, भेज दिया गया है navi app के द्वारा। तो यहाँ पे ओटीपी ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। आप यहाँ पे लाइव प्रूफ देख सकते हो, यहाँ पे ओटीपी वेरीफाई हो गया है और ओटीपी यहाँ पे कंफर्म भी हो गया, ठीक है। और यहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा, this takes two working days post that fund transfer may take one to five days. इसका मतलब ये हुआ कि आपने जो पैसा अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है, आपको उन पैसों को ट्रांसफ़र होने में बैंक अकाउंट तक पहुंचने में एक से दो दिन समय लग सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच दिन लग सकता है। अगर आपके बैंक अकाउंट में एक से दो दिनों में पैसा ट्रांसफ़र नहीं होता है तो चार से पाँच दिनों में ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट में पैसा जो है वो सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से अगर आप भी navi app में, डिजिटल गोल्ड में, म्यूचुअल फंड में पैसे इन्वेस्ट करते हो या इन्वेस्ट कर चुके हो तो आप बिल्कुल आसानी से उस पैसों को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.